और साथियों, अगर आप भी अपनी मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग दोनों को ही चालू करना चाहते हैं लेकिन पास एटीएम कार्ड नहीं है, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि किस प्रकार से आप आधार कार्ड के थ्रू ही अपनी मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग दोनों को घर बैठे ही चालू कर सकते हैं। तो क्या करना है, वीडियो को लास्ट तक देखते जाना है और आपके पास आपका आधार कार्ड और आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और बैंक खाते के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना अति आवश्यक है। आपको pnb one application को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। उसके बाद सिंपली से हम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। साथ ही यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन होने में यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगता है, तो हम यहाँ पर वेट करेंगे। अब pnb one application हमारे सामने ओपन होके आ चुका है। यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, अकाउंट और प्रोसीड टू लॉगिन। तो सिंपली हम ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अगर आप पहले से लॉगिन कर हैं तो यहाँ पर आईडी डाल के अपना साइन इन कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों हम फर्स्ट टाइम यूजर हैं तो हमें क्या करना है, न्यू यूजर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली से हमें क्या करना है, न्यू यूजर वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। अब यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो सिंपली सा अगर आपके पास एटीएम है तो एटीएम से भी आप कर सकते हैं, अगर आप एटीएम नहीं है तो भी आप कर सकते हैं, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो सिंपली सा आप आधार कार्ड के थ्रू भी कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, रजिस्ट्रेशन विथ आधार। तो सिंपली सा हमें थर्ड ऑप्शन को चूज़ करना है। आप भी थर्ड ऑप्शन को चूज़ करके आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो सिंपली सा हमें थर्ड ऑप्शन अपना चूज़ कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को टर्म एंड कंडीशन यहाँ पर दिख जाएंगी, तो आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं, वरना इसके बाद आप कंटिन्यू कर सकते हैं। तो हमें कंटिन्यू कर देना है। साथियों, अब आपको यहाँ पर नया डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आपको कंप्लीट करना है जिसमें रजिस्ट्रेशन। तो सिंपली सा हमें अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर फिलअप कर देना है। उसके बाद पैन कार्ड नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर नीचे पैन कार्ड का ऑप्शन आता है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है रजिस्ट्रेशन चैनल, यानी कि किस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग। तो हमें दोनों को करना है, तो नीचे वाला टिक करेंगे। वहीं पर दोस्तों ट्रांजैक्शन टाइप में आपको व्यू एंड ट्रांजैक्शन दोनों को ही टिक करना पड़ता है, क्योंकि ट्रांजैक्शन इसमें कर सकते हैं और ट्रांजैक्शन को हम देख भी सकते हैं। उसके बाद हमें सिंपल सा कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आगे आ जाना है। तो फ्रेंड हमें क्या करना है, अब यहाँ पर हमें ओटीपी डालना पड़ता है नेक्स्ट ऑप्शन में। तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया होगा, तो सिंपली से हम अपना ओटीपी फिल करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हम अपना ओटीपी यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमें नेक्स्ट ऑप्शन में आधार कार्ड डालने का ऑप्शन आ जाता है। तो सिंपली से हम अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे। हमारे तीन ऑप्शन कंप्लीट हो चुके हैं, एक दो तीन, अब चौथा रह गया है। तो सिंपली से हमें क्या करना है, इसमें आधार कार्ड को डालना है, आधार यानी कि वेरीफाई करना है आधार कार्ड को, तभी जाकर हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है। तो सिंपली हम अपना आधार नंबर डालेंगे। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको सबमिट वाला, तो सिंपली से हम अपना आधार नंबर डाल के सबमिट कर देंगे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके। तो सिंपली हम अपना कर देते हैं।
उसके बाद दोस्तों आपके जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है। तो सिंपली सा हम आधार ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करेंगे, क्योंकि दोस्तों हमारा तभी जाकर रजिस्ट्रेशन होगा, अगर हम ओटीपी नहीं डालेंगे तो कैसे होगा। तो सिंपली सा हमें आधार ओटीपी को फिलअप करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर टैप करके आगे आ जाना है। साथियों अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अपने पासवर्ड सेट करने पड़ते हैं ट्रांजैक्शन करने के लिए, लॉगिन होने के लिए, और टी पिन भी सेट करना पड़ता है सिक्योरिटी के लिए। तो सिंपली से हम साइन इन पासवर्ड डालेंगे। सबसे पहले ऑप्शन पर आपको देखने को मिल जाता है, ऐसा कि चार ऑप्शन पांच ऑप्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अब यह छठवां ऑप्शन हमारा आ गया है। यहाँ पर साइन इन पासवर्ड हमें डालना है, उसके बाद कंफर्म भी उसको करना पड़ता है। अब यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना पड़ता है। जो भी आप ट्रांजैक्शन करेंगे इसी पासवर्ड से आपके होंगे, तो आप ध्यानपूर्वक ही इसको याद रखिएगा। उसके बाद कंफर्म करेंगे। यहाँ पर हमें टी पिन डालना है, टी पिन को कंफर्म करना है और उसके बाद हमें अपना सबमिट वाला ऑप्शन टैप कर देना है, जिसके बाद नेक्स्ट विंडो ओपन होके आ जाएगी। पासवर्ड आप स्ट्रॉन्ग बनाइएगा, तो हम डिस्प्ले पर आपको पासवर्ड शो कर देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप भी अपने पासवर्ड बना सकते हैं, आप अपने हिसाब से बनाइएगा और उसको याद रखिएगा, जिसके बाद आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब हमने पासवर्ड को यहाँ पर डाल दिया है, सभी पासवर्ड यहाँ पर टी पिन और पासवर्ड डल चुका है। अब हम सबमिट वाला ऑप्शन क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हमने सबमिट कर दिया है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली और हमारी यूजर आईडी भी यहाँ पर शो होके आ चुकी है। तो दोस्तों हमने आधार कार्ड के थ्रू रजिस्ट्रेशन करने का कंप्लीट प्रोसेस आपको बता दिया है। अब साथियों हम क्या करेंगे, इसमें लॉगिन होके आपको प्रूफ के साथ ही बताएंगे। है साइन इन वाला ऑप्शन चूज करना है, तो सिंपली सा साइन इन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रोसीड टू लॉगिन कर लेंगे। तो साथियों हमें क्या करना है, फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करना है। अब यहाँ पर हमें अपनी यूजर आईडी डालना है जो हमें रजिस्ट्रेशन के बाद मिल चुकी थी, तो आपको भी मिल जाएगी। तो सिंपली से हम दोस्तों क्या करेंगे, यूजर आईडी डाल के साइन इन कर देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी सिम को चूज़ करना है, जो भी मोबाइल नंबर आपके बैंक में लिंक है उसको चूज़ करेंगे। तो हमारी सेकंड नंबर वाली सिम हमारे बैंक में लिंक है तो उसको चूज़ करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही दोस्तों हमारा वेरिफिकेशन हो रहा है। उसके बाद हमें ओटीपी मिल जाएगा हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर। तो सिंपली से हमें ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद कंटिन्यू वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना है। तो हम देख सकते हैं हमारा ओटीपी भी आ चुका है। तो साथियों हमने ओटीपी यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद हम कंटिन्यू वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट कर लेंगे। अब दोस्तों हम चार अंकों का अपना एम पिन क्रिएट करेंगे, जिससे कि हम अपने PNB one application में लॉगिन होते हैं। तो चार अंकों का हमें अपना एम पिन बना लेना है, उसको कंफर्म भी कर देना है। तो हमने कंफर्म यहाँ पर कर दिया है। उसके बाद हम सबमिट वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे। तो दोस्तों हमने सबमिट कर दिया है। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं एम पिन सेट सक्सेसफुली। अब दोस्तों इसी एम पिन से हम PNB one application में लॉगिन होंगे। तो साइन इन वाला ऑप्शन चूज़ करना है।
उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपका भी नाम इसी प्रकार से आ जाएगा, मेरा जैसा कि आ चुका है। अब please enter four digit M PIN, अब हमें वही एम पिन डालना है जो अभी हमने सेट किया था। तो सिंपली सा दोस्तों हम अपना एम पिन यहाँ पर एंटर करेंगे, उसके बाद आसानी से इसमें लॉगिन हो जाएंगे। देख सकते हैं मैंने आपको प्रूफ के साथ बता दिया है कि किस प्रकार से आप आधार कार्ड के थ्रू ही pnb one और नेट बैंकिंग दोनों को चालू कर सकते हैं। तो साथियों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।